प्रेम की कड़ी से चलती है ऊपर वाले की घड़ी। ले आई हूं मैं आपको Nirmal Darbar में। भक्ति की शक्ति जब होती है सच्ची तो स्वयं साक्षात प्रत्यक्ष दर्शन देते हैं ईश्वर। बाबा जी के दरबार में भी हुआ कुछ ऐसा ही अनूठा संगम श्रद्धा और विश्वास का। जी हाँ, बाबा जी हमेशा अपने भक्तों का कल्याण करते हैं और उनके दुखों को हर लेते हैं।
ये जानते हुए भी कि बहुत लोग रह जाते हैं, इच्छा कई लोगों की होती है कि कुछ कहें, लेकिन समय इतना नहीं होता कि सबको समय मिल पाए। लेकिन कृपा तो सब पर एक समान ही जाती है। जो अपनी सीटों पर भी बैठे होते हैं वो शक्तियां उनके मन की भी पड़ रही होती हैं और कृपा कर रही होती हैं। तो ये तो उनकी एक क्या-क्या कहाँ घट रहा है या किसके साथ क्या बीत रही है, कुछ लोगों को मौका मिल जाता है। लेकिन वास्तव में चाहे कोई कितना भी दूर बैठा हो, उसके मन की सोच भी जो है उस पर भी कृपा जाती है, क्योंकि वो शक्तियां हर जगह हर पल सबको देख भी रही होती है और कृपा भी कर रही होती है। हाँ, उसमें सच्चाई जरूर होनी चाहिए और वो सिर्फ मन की भावना को देखती हैं और उसी हिसाब से वो कृपा रिफ्लेक्ट हो रही होती है। जो भी इस दरबार से जुड़ता है सच्चे मन के साथ, तो जो जो उसकी कमियां होती हैं तो वो हर शक्ति भी अपने दरवाजे खोल देती है, क्योंकि वो उस राह को छोड़ देता है और सच्ची राह में जब लग जाता है तो वो कृपा आनी शुरू हो जाती है। लेकिन उन शक्तियों से जोड़ना, यहां आप क्या देखते हैं, किसी ने गीता नहीं पढ़ी, किसी ने रामायण या जिस धर्म की कोई भी पुस्तक है या कोई स्थान है, चाहे वो किसी भी शक्ति का है, वहां भेजा जाता है। लेकिन हमारे भक्त जो हैं वो अगर उस राह पर चलते जाते हैं जो उनको, उनको बताई गई है, कोई नई नहीं है, उन्हीं सच्ची शक्तियों की राह पर जो चलता है तो फिर जो मर्जी होता रहे उस वो कृपा कभी रुकती नहीं है। हर इच्छा भी पूरी होती है और हमारा आशीर्वाद भी सब भक्तों के साथ है। जहां जहां भी कोई रहेगा वहां वहां वो कृपा बरसती रहेगी और उनके काम भी उसी तरह बनते रहेंगे।
भाई कहाँ से आप आए?
गाजियाबाद से।
ये बताओ कि वैष्णो देवी कभी गए?
हाँ गए।
कितना समय हुआ है?
अब तो काफ़ी टाइम हो गया गए नहीं।
कितना?
हो गए दो तीन साल।
दोबारा जाने का मन नहीं किया?
हाँ सोचा तो था एक बार।
सोचा था लेकिन गए नहीं।
गए नहीं। हाँ जी।
फिर माता भी तो सोचेंगी ना, कृपा करेंगी नहीं। साल में एक बार का नियम बना लो तो कृपा आनी शुरू हो जाएगी। भाई कहाँ से आप आए?
रोनी से Delhi से आया हूँ जी।
ये बताओ कि ये ढोलकी, हारमोनियम, छैने बहुत सामने आ रहे हैं, कहीं कीर्तन में तो नहीं आप गए या कहाँ देखे?
कभी कभी जाता हूँ जी।
कब, अब कितने दिन हो गए हैं? लास्ट कब गए थे?
जन्माष्टमी वाले दिन।
कुछ बजाया वहां?
नहीं।
कभी छैने कभी बजाए वो?
जागरण में कई बार जाते हैं तो बजाता हूँ।
पिछली बार बजाए थे?
हाँ, पिछली बार बजाया। हाँ जी।
ऐसा है कि आप के वो जाना और बजाना मंजूर होता है कीर्तन में, आप चाहे दो महीने में कहीं भी किसी भी मंदिर में चले जाया करो जहाँ कीर्तन हो, और तो ये कृपा आती रहेगी। बल्कि एक छैने जो है ना बजाने वाले किसी मंदिर में आप चढ़ा देना।
ठीक।
बाबा जी को कोटि कोटि प्रणाम।
भाई कहाँ से आप आए?
बाबा Delhi पश्चिम विहार से।
ये एक बोरा बहुत सामने आ रहा है भाई, जैसे गेहूं का बोरा होता है।
बोरे सदर में देखते रहते बाबा, अनाज मंडी का वही काम है मेरा।
अनाज मंडी का काम है?
नहीं, मेरा टन क्लीनर का काम है बाबा जी, जिब्बी का। तो वहाँ पे अनाज मंडी है, वहाँ देखते रहते हैं।
क्या सोच आती है?
कुछ नहीं बाबा, बस देखते रहते हैं उनको, कुछ नहीं।
खाली देखते रहते हो। अब एक काम करो, एक बोरा ना ले करके, चाहे आटे का छोटा ले लेना या बड़ा लेना, जो भी लेना, किसी भी मंदिर गुरुद्वारे में जाके लंगर में डाल दो और बोरे देखने बंद कर दो।
हाँ जी,
ज्यादा जाओ बैठ जाओ।
कोटि कोटि।
कोटि कोटि प्रणाम बाबा जी।
कहाँ से आए भाई आप?
जमशेदपुर झारखंड।
ये ब्रेड बटर बहुत आ रहा है भाई,
हाँ खाए हैं बाबा जी।
कब खाए हो?
ब्रेड तो सुबह से दोपहर यहाँ पर भी खाए हैं बाबा जी आज।
सुबह से खाए?
हाँ, सुबह में जो लाइन लगे थे तो सामने खाए थे और अभी यहाँ खाए।
वहां भी खा लिए, यहाँ भी खा लिए।
कैंटीन में भी खाए बाबा जी।
अब ऐसे करो, दस बारह बना के ना उसके ब्रेड बटर लगा के गरीबों में बांट देना, फिर जो मर्जी करते रहना। जब
कोटि कोटि प्रणाम बाबा जी।
भाई कहाँ से आप आए?
भोपाल, मध्य प्रदेश।
भोपाल, मध्य प्रदेश।
जी।
ये कबूतर बड़े आ रहे हैं भाई, कभी दाना खिलाया कबूतरों को?
नहीं नहीं, वो घर के ऊपर उड़ते रहते हैं, कभी कभी ऊपर छत पे जाता हूँ जब।
उड़ते देखते हो खाली?
हाँ।
अरे उड़ते तो देखो, कभी उनको दाना भी डाल दो, हैं, फिर कृपा आनी शुरू होगी। खाली देखने से नहीं काम चलेगा। जब बैठ जाओ।
ਹਾਂਜੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਤੁਸੀਂ?
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ ਆਇਆ ਜੀ।
ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ।
ਜੀ।
ਬਈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਆਲਮਗੀਰ ਬੜਾ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਦੋਂ ਗਏ?
ਜਾਈਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ।
ਲਾਸਟ ਕਦੋਂ ਗਏ?
ਲਾਸਟ ਦੋ ਕੁ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋਣੇ ਬਾਬਾ ਜੀ।
ਇਸ਼ਨਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉੱਥੇ?
ਨਹੀਂ ਜੀ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਕਰਿਆ ਜੀ।
ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ?
ਨਾ ਜੀ।
ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ?
ਬਹੁਤ
ਸਰੋਵਰ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਬਈ?
ਹਾਂਜੀ।
ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਰਪਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਰ ਵੱਧ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਐਤਕੀ ਜਾਓ ਤੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਲਿਆ ਜੇ। ਔਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ, ਇਹ ਪੀਰ ਬੜੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗਏ?
ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਰੇਰੂ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ।
ਅੱਛਾ।
ਉੱਥੇ ਹਰ ਵੀਰਵਾਰ ਜਾਈਦਾ ਜੀ ਅਸੀਂ, ਨਾਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੀ, ਨਾਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ।
ਬਈ ਤੁਹਾਡੀ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ ਪਈ। ਹੂੰ
ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਹਰ ਵੀਰਵਾਰ ਜਾਈਦਾ ਜੀ, ਕਦੀ ਮਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ ਹੈਗਾ ਜੀ।
ਹਰ ਵੀਰਵਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ?
ਹਾਂਜੀ।
ਇਹ ਪਤਾਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਕਿੱਥੇ ਕਰਾਇਆ ਹੈ?
ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਰਾਇਆ ਜੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਬਦਾਣਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ।
ਉੱਥੇ ਕਰਾਇਆ ਸੀ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ।
ਜਾਓ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬੰਗਲਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੇ ਪਤਾਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਕਰਾ ਦੇਣਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। भाई कहाँ से आप आए?
कानपुर से।
सबसे पहले हमें एक चीज बताइए, आपकी एक नहीं दो दो चीजें क्यों आ रही हैं? एक सरसों का साग आपने कब बनाया?
बहुत साल हो गए बनाए हमको,
कितने?
तीन चार साल हो गए होंगे।
अच्छा नहीं लगता है?
कम खाते हैं वो हम।
कम खाते हो ना। ऐसा है, मक्की की रोटी बना के खानी आती है?
हाँ वो तो खाते हैं, वो पसंद।
वो खाते हैं बिना साग के।
दूसरी सब्जियां खाते हैं।
आलू मटर कब बनाए थे?
आलू मटर तो बनाते रहते हैं, परसों बनाए दो तीन दिन पहले।
ऐसा है कि अब दोनों चीजें बना लेना, और मक्की की रोटी भी और दूसरी रोटी भी, पांच सात गरीबों में बांट दो, फिर जो मर्जी खाना है।
बाबा हमारी बिटिया बहुत परेशान बड़ी वाली।
हाँ जाओ, कृपा आनी शुरू हो जाएगी, बैठ जाओ।
बाबा जी प्रणाम।
हाँ जी, कहाँ से आप आए?
मैं Delhi से आई हूँ, वैसे राजस्थान से हूँ मैं।
ताले क्यों आ रहे हैं आपके? एक गोल ताला और एक चौरस दोनों के आ रहे हैं।
चौरस ताला तो हम घर पे लगाते हैं।
ठीक है, कोई गड़बड़ तो नहीं है उसमें?
नहीं, बिल्कुल सही चल रहा है।
फिर भी ध्यान करके देखो,
त-, बस, आ, चौरस ताले ही है मेरे घर पे।
घर में चौरस ही है सारे,
चौरस एक ही है, एक ही ताला लगता है मेन गेट पे।
मेन गेट पर एक ही ताला लगता है।
जी।
और गोल ताला कहाँ पर है?
गोल ताला मेरे, आ, घर पे है, रा-, राजस्थान में।
घर पर गोल है और यहाँ चौरस है।
जी जी
पता नहीं क्यों आपका भाई ऐसा है कि बदल बदल के लगा लिया करो, वो प्लेनेटरी हिसाब से एक कृपा आ रही है, लेकिन गोल एक यहाँ रख लेना, चौरस लगाना लेकिन एक गोल भी रख लेना।
जी जी बाबा कृपा करें।
ये कहाँ से आए आप?
कानपुर से आया हूँ सर।
बजरंगबली बहुत आ रहे हैं भाई। हनुमान चालीसा कब पढ़ा आपने?
पिछले मंगलवार से इसी मंगल पर कल पड़ा।
कल पढ़ा था।
काफ़ी दिनों से गैप चल रहा था।
काफी दिनों से गैप क्यों चल रहा था?
तो थोड़ी लापरवाही की वजह से, काम की वजह से, काम में ज़्यादा तल्लीन हो गए थे।
तो बजरंग बली फिर काम चलने देंगे हैं?
नहीं, अब
वो जैसे पढ़ते थे पहले जो नियम था उसी तरह करो, तब जो है काम भी चलते रहेंगे। और एक बार जाके प्रसाद भी करा देना। जाओ बैठ जाओ।
कृपा करिए, कृपा करिए।
यंत्र चले ना तंत्र मंत्र, ना रहे दुखों का घेरा, भाग्य उदय हो जाएगा जब हो Nirmal Baba आशीर्वाद तेरा। समागम की लेटेस्ट जानकारी के लिए और अपना पास नंबर जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.nirmalbaba.com पर लॉगिन कर सकते हैं। अब आप अपने मोबाइल पर समागम के एपिसोड्स देखने के लिए www.nirmalbaba.mobi पर लॉगिन कर सकते हैं और आप फेसबुक और ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/nirmalbabaji। हमारा ट्विटर एड्रेस है फॉलो एट Nirmal Babaji. या आप हमें फोन भी कर सकते हैं। हमारा फोन नंबर है zero one one four zero seven six six four zero zero.
बोलो Nirmal Darbar की जय। बाबा जी आपके आशीर्वाद से मेरे धीरे धीरे सारे काम पूरे हो रहे हैं। आशीर्वाद दीजिए बाबा की मानसिक, शारीरिक तथा आर्थिक रूप से मुझे किसी भी तरह की बाधा ना हो। धन्यवाद बाबा।
मेरा नाम कैलाश सचदेव है, मैं अमेरिका से आया हूँ। दो हफ्ते पहले भी यहाँ समागम मैंने पहली बार अटेंड किया है और आज फिर आया हूँ और एक साल से टीवी के माध्यम से आपके दर्शन करता हूँ। मेरी सत्तर साल की उम्र है और भी मेरा छोटा बेटा की शादी नहीं हुई है और बिजनेस भी हमारा अमेरिका में सब खत्म हो चुका है। आप हमारे लिए कृपा कीजिए कि बिजनेस भी मिल जाए और बच्चे की शादी भी हो जाए और सारा परिवार हमारा सुख शांति से रहे।
निर-, मैं सुप्रीत कौर इटावा से आई हूँ। मैं दो साल से आपसे जुड़ी हूँ, दूसरा समागम अटेंड कर रही हूँ। Nirmal Baba आपने सब सुख दिए पर संतान सुख नहीं दिया। कृपा करो। मेरी बहन दुबई में रहती है, वो एक बार दुख झेल चुकी है। Nirmal Baba कृपा करना, वो आपकी बहुत बड़ी भक्त है। उसने कहा अगर दरबार में जाओ तो मेरी तरफ से भी बोल के आना। कृपा करो, कृपा करो बाबा, मेरे पति मेरे साथ आए हैं, मेरे पति और मेरी जोड़ी हमेशा बनी रहे। वो एक दुकान चाहते हैं जो उनकी बदल जाए, कृपा करो कि वो रीजनेबल रेट से बच जाए। बाबा जी कृपा करो, कृपा करो, हम सब पे कृपा करो, मेरे मायके और मेरे ससुराल पे कृपा करो।
कोटि कोटि प्रणाम निर्मल बाबा जी। मैं Delhi से आई हूँ, तीसरा समागम है मेरा। मेरे तीन बच्चे हैं बाबा, मेरे दो बच्चे मेरे कहना में नहीं मानते हैं बाबा। मेरे बच्चों को ऐसा कीजिए बाबा जो आपके चरणों में बने रहे बाबा, और कृपा करना बाबा। मेरे बच्चे की शादी नहीं हो रही है बाबा, एक की, उसकी शादी की कृपा करना बाबा। और मेरी बेटी है बाबा, मेरी बेटी की किस्मत बदल दीजिए बाबा, कृपा करना बाबा। मेरे घर में सुख शांति बनाए रखना बाबा। प्रणाम बाबा।
जय साई राम बाबा जी। गुरु गोबिंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोबिंद दियो मिलाए। बाबा जी दो साल से आपसे जुड़े हैं, आसमान से जमीन पर आ गए थे, घर बिक गया, शोरूम बंद हो गया, समझ नहीं आता था कि जिंदा कैसे रहेंगे। जब से आपसे जुड़े हैं दसवंध निकालना शुरू करा है, तब से कुछ जीने के आसार नजर आने लगे हैं। मेरे पति और मेरे बेटे की तरफ से आपको कोटि कोटि प्रणाम। थोड़े से रास्ते खोलिए, कृपा करें बाबा जी, बहुत जरूरत है कृपा की, कृपा करें बाबा जी, कृपा करें।
बाबा कोटि कोटि प्रणाम। बाबा मेरे ऊपर बहुत संकट आए बाबा, मेरा एक बेटा बहुत परेशान था, जब से आपसे जुड़े बाबा सब संकट उसके दूर हो गए बाबा। बहुत बड़ा भक्त है वो भी आपका बाबा। मेरे बच्चों पे कृपा करना बाबा। बाबा मैंने आपसे एक विश मांगी थी कि मेरे पोता हो जाए, जिस लड़के पे कष्ट आया था उसी के बेटा मांगा मैंने बाबा। नौ महीने में आपने मेरा एक बेटा पोता दे दिया बाबा। बाबा बाबा मुझे बहुत खुशी दी आपने, मेरी बेटी के लिए भी, मेरे बेटे के लिए भी बाबा। बार बार प्रणाम बाबा, आपने मुझे बहुत कुछ दिया, बहुत कुछ दिया बाबा। मेरे बस पैरों में बहुत परेशानी है बाबा, ये दूर करो बाबा। बाबा कोटि कोटि प्रणाम बाबा।
कोटि कोटि प्रणाम बाबा। मैं आगरा से आया हूँ, दिनेश मेरा नाम है। कृपा चाहता हूँ बाबा, कृपा चाहता हूँ।
बाबा जी सत सत प्रणाम। मैं दुर्गापुर से आया हूँ, बंगाल से। बहुत कष्ट में हूँ बाबा जी, कर्जा से डूबा हुआ हूँ बाबा जी, मुक्ति दिला दीजिए, लड़के का करियर सेट करा दीजिए बाबा जी। 2010 से जुड़ा हूँ, पहला समागम है मेरा, कृपा कीजिए बाबा जी, कृपा कीजिए।
नमस्कार बाबा जी, मैं करावल नगर दयालपुर से आई हूँ और मैं दो साल से आपसे जुड़ी हुई हूँ बाबा जी। और मेरे मैं जो भी कुछ आपसे मांगती हूँ बाबा वो सब पूरा हो जाता है बाबा। और बाबा मेरे दो बच्चे हैं और छोटा बेटा मेरा कुछ पढ़ाई में मन नहीं लगाता, कृपा उस पर कृपा करिए बाबा जी। और मेरे पति का ना कुछ नौकरी में प्रॉब्लम आ रही है बाबा जी, उसको भी दूर करना बाबा जी। और मुझे अपने चरणों से अलग मत करना, मैं हर साल आपके समागम अटेंड करती रही हूँ बाबा जी, इतनी कृपा करना बाबा जी, इतनी कृपा करना। और मैं जिस मकान में रहती हूँ वहाँ से मुझे दूसरी जगह मकान दिला दीजिए बाबा जी। आपको कोटि कोटि प्रणाम बाबा जी।
Nirmal Baba जी के लिए मेरी और मेरे पूरे परिवार की ओर से कोटि कोटि प्रणाम स्वीकार हो बाबा जी। बाबा जी आपसे 2010 से जुड़े हुए हैं। बहुत से शेयर हैं जिसमें हमारे बच्चों की अशिक्षित होते हुए सरकारी नौकरियाँ लग गई हैं, लेकिन परेशान हम इसमें हैं कि हमारी दो बच्ची नौजवान हैं और दोनों शिक्षित हैं, शादी नहीं हो पा रही है बाबा जी, वो करवा दीजिए। और एक छोटे बच्चे का ट्रांसफ़र करा दीजिए Lucknow से ललितपुर, और रहने भर के लिए हमारे लिए जगह बनवा दीजिए बाबा जी। आपकी बहुत कृपा रही हमारे ऊपर, आगे भी आप कृपा करना बाबा जी। बाबा जी इतनी कृपा कर दीजिए, बहुत परेशान है। Nirmal Darbar की जय।
Nirmal Baba जी, आपके श्री चरणों में मेरे, मेरे पति और मेरे बच्चों की तरफ से कोटि कोटि नमन। गुरु माँ के चरणों में कोटि कोटि नमन। हे Nirmal Baba, मैं ढाई साल से आपसे जुड़ी हूँ, सरोजनी नगर Delhi से आई हूँ और मैं आपसे जुड़ने से पहले बहुत ज़्यादा परेशान थी, बहुत चिंता में रहती थी, बहुत टेंशन में रहती थी, क्योंकि मेरे पति पूरी ज़िंदगी हो गया मेरे को उनके इलाज करते करते बहुत बीमार रहते थे और मेरी भी बहुत तबीयत खराब रहती थी। जब से मैं आपसे जुड़ी बहुत शांति मिली, बहुत आराम मिला बाबा जी। उसके बाद बाबा हम 20-22 साल पहले माँ वैष्णो देवी की यात्रा करने गए थे, तब से हम नहीं जा पाए थे बाबा। हमने बेटी की भी शादी कर दी थी, अभी मेरा एक बेटा है। और हम आपसे जुड़ने के बाद 2012 मार्च में माँ वैष्णो देवी के दर्शन करके आए बाबा। बाय एयर आपने हमें भेजा, हमारी कोई औकात नहीं थी, हमने कभी सपने में नहीं सोचा था बाबा, कभी सपने में भी नहीं सोचा था। उसके बाद हम अभी 2013 अप्रैल में शिरडी, शनि शिंगणापुर, सिद्धि विनायक, महालक्ष्मी, हाजी अली सब जगह घूम के आया। कोटि कोटि नमन आपके श्री चरणों में मेरे बाबा, कोटि कोटि नमन। अपनी कृपा दृष्टि इसी प्रकार बनाए रखना बाबा, कभी अपने श्री चरणों से दूर ना करना, कभी पराया ना करना मेरे बाबा। सदा सदा के लिए अपना बना लो मेरे बाबा, सदा सदा के लिए अपना बना लो।
Nirmal Darbar की जय। बाबा जी मैं क्या बोलूं, मैं चार, चार साल से ऊपर हो गया आपके चरणों की भक्ति में लगी हुई हूँ बाबा जी। मेरी जिंदगी ही बदल के रख दी आपने तो। मेरा दिन आपसे शुरू होता है बाबा जी और रात आपके नाम से ही खत्म होती है। मैं जो भी कोई भी डिफिकल्ट केस करती हूँ बाबा जी, आपका नाम लेके करती हूँ और मुझे उसमें हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलती है, कभी फेल नहीं हुई बाबा जी। और मेरे सिर के ऊपर बहुत कर्जा है बाबा जी, वो कर्जा खत्म कर दीजिए बाबा जी। मेरे को फाइनेंशियल एंड प्रोफेशनल राइज दीजिए बाबा जी। आपके चरणों, चरणों की भक्ति सदा सदा के लिए दीजिए बाबा जी। कृपा कीजिए, कृपा कीजिए बाबा जी, कृपा कीजिए।
डाक, कुरियर और इंक्वायरी के लिए हमारा पता है Nirmal Darbar 211 Chiranjeev tower 43, Nehru place, New Delhi 110019। Inquiry के लिए संपर्क करें 011 407 66400। फोन करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक, संडे ऑफ। समागम की लेटेस्ट जानकारी के लिए और अपना पास नंबर जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.nirmalbaba.com पर लॉगिन कर सकते हैं। अब आप अपने मोबाइल पर समागम के एपिसोड्स देखने के लिए www.nirmalbaba.mobi पर लॉगिन कर सकते हैं और आप फेसबुक और ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/nirmalbabaji। हमारा ट्विटर एड्रेस है फॉलो एट निर्मल बाबा जी।